अब क्या बोलू है ऐसी ऐसी मूवीज आती हैं कि जिनको देखकर उल्टी आने लिग जाती हैं और जिनके बारे में सच में बात करने का कोई मन नहीं करता हैं बट क्या करूं काम है सहना पड़ता है और यह सब चीजें करनी ही पड़ती है देखनी ही पड़ती है रिव्यू जो करना है नमश्कार दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाला हूँ अनलोक दा हॉंटिड एप इस मूवी के बारे में जिसे जी फाइफ पर रिलीज किया गया है और सबसे अच्छी बात इस मूवी की यह है कि यह एक घंटे से भी कम टाइम भी किया है मतलब कि 58-58 मिनिट की है वैसे कम टाइम की होने का मतलब यह तो है नि कि अच्छी कोई चीज है बट फिर भी आपको मतलब कि कम टोर्चर सहना पड़ेगा एक घंटा मतलब आप इसको देखने की सोच रहे हो अगर आपने देखी भी होग या सोच भी रहे हो पांच ओंचटा है इन यहां पर मैं इसके मेकर्स को एक ही बात बोलना चाता हूँ यह बगवान चकले रहे बबाबा चकले इसके मेकर्स को ही चकले अब इस मुवी की खूबसूत कहानी के उपर आते हैं अमर और रिधी जो एक कपल है इस मुवी में जो एक दूसरे से बोहुत प्यार करते हैं कसम से मैंने आज तक मैंने इतनी प्यारवाली मुवी या इतना प्यार इन दुनों गीच में कभी ऐसे किसी के बीच में देखा भी नहीं था और अदिती और अमर के दो और दोस्त हैं एक का नाम है सुहानी जिसे प्ले किया हीना खान ने और एक है अनुभाव As usual सुहानी जो है वो अमर को पसंद करती है और अमर जो है वो रिधी को पसंद करता है रिधी अमर को ही पसंद करती है यह नहीं कि रिधी किसी और को पसंद करती है मतलब वही चीज़ एक ट्राइंगल दिखाने के यहां पर कोशिश की गई है और सुहानी अमर को पाना जाती है कभी उसे बोल नहीं पाई यह चीज़े बट अभी भी उसके दिल में यह इच्छा है कि उसे अमर मिल जाए तो ऐसे यह पार्टी मेटे होते हैं अबव इन तीनों अपने तीनों दोस्तों को एक बात बताता है मतलब बात यह इंटरनेट के डार्क वेब के बारे मताता है कि एक डार्क वेब भी है जिसमें illegal काम होते हैं और वहां पर आप जो चाहें जैसा भी काम चाहें जो भी आपकी demand वो चीज़ें सारी की सारी वहां पर पूरी हो जाती है तो सुहानी इन सब चीज़ों के बारे में सुनती है और वो इससे influence हो जाती है और घर जाके वो डार्क वेब के बारे में सर्च करती है यह कीन मानों सिर्फ उसने सर्च किया और search करने के बाद और उसे dark web मिल गया उसके अंदर उसने enter कर लिया यार मुझे video editing सीखने में, मुझे photo editing सीखने में मुझे बोहत time लग गया और अभी भी मैं उसके पर काम कर रहा हुँ मुझे अभी भी वो अच्छे से नहीं अई और इन जैसोंने सिरु सब्क सेर्च करने पर वह ड़ार्क वेब के बारे में जान भी लिए। हम इतना टाइम पैसा सब कुछ लगा कि आते हैं मजाग हो रही है तो डार्क वैब में इंटर करने के बाद इसे एक मैसीज आना शुरू होता है स्वहानी को कि एक अप इंस्टोल करो वो एप इंस्टाल करती है अन्लोग वैब एक अन्लोग आप के नाम से इसके फौन में एक अप इंस्टोल हो जाती है और यह आप जो हॉंटिड है तो आजकल के बूत होए वो भी डिजिटल होगे है उनको भी एक app की जुरूरत आने पड़ी, उन्होंने भी अपनी app launch कर दी है, उन्होंने एक website बना लिए, अगर किसी को contact करना है, किसी भी ऐसे booth से, online booth से, digital booth से अगर आपको contact करना है, तो G5 वालों से जाकर मिलो, वो आप लोगों को बताते हैं कि ऐसे booth कहां मिलते हैं, तो यह unlock अगर तुझे अमर सच में और अपने नजदीक चाहिए, तो तुसके तीन task कैसे करने पड़ेंगे, सुहानी इसके लिए हां कहा देती है, पहला जो टास्क होता है, वो किसी एक बच्ची मरी हुई होती है, उस बच्ची की लाश को जो है, वो समुंदर में फैक ना होता है वो फैंक देती है, फिर एक बुडिया के घर पे जाना होता है, जो भूत होती है फिर वहां से एक बैग लेक आनाता है बैग भी ले आती है, बतलब यह चल गया रहा है यार, कोई मुझे समझा दो यार इसमें, कुछ भी, कुछ भी, बस यही बकवास कहानी चल रही है, और सच में यह कहानी देकर अपने आमको गोली मारने का मन कर रहा है, अब सोचो यार, गोली मार क्यों ने ली, अरे बंदूक नहीं है ना मेरे पास, क्या बोलें यार, इसतनी बकवास स्टोरी ओपर, कौन है यह लोग जो इतनी वाहियात स्टोरी लिखते हैं, क्या इनको बिलकुल भी फार्क नहीं पड़ता है कि ओडियन्स इनको गाली देने वाली है, क्या इतने फास्तु रुपे हो गए हैं कि बस यह आग लगाने पर लगे ह इतना महमारी चली हुई है, इतने लोगों को जरूरत है रूपियों की, उनको राशन पानी की जरूरत है, तो यार वहाँ जाकर लगाओ ना, लोगों की दुआ मिलेगी, क्यों लोगों की गालिया खा रहे हो, और मेरे क्याल से इस मूवी का नाम होना चाहिए था भूतिया यह नहीं कि Unlock the Haunted App, बूतिया अप ज्यादा इसको सूट करता, ज्यादा सेंस बनता, और ठोड़ा ड्रावना भी लग सकता था, या फिर लिख सकते थे कि बूत जो है वो एप का इस्तमाल करने ले, कुछ भी ऐसा, थोड़ा बूत, मेरे इसाब से ऐसा होना जाए, बट अन लोगों ने भी यह मुवी देख रही है, बट मुझे पता है तुम लोग फैन होगे, वही फैन, जो क्या बोली उनके बारे में, अगर तुम इन लोगों के फैन हो, तो मुझे पता है कि तुम गाली लिखने वाले हो, बेशक लिखो यार, मैं तो आज तक कभी किसी को रोका तक नहीं है, गाली लिखो जो तुमारे मन में है, बट थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करके देखो, कि क्या है ये मुवी डिजर्व करती थी देखने के लिए, या फिर अभी तक जिन्होंने नहीं देखिए, तो भाई, एक ही सला देने वालों, ये जी फाइव जो है ना, व